और अगली खबर ले लेते हैं आपको बता दें महराश्च के और अंगाबाद की घटना पर मिररनाव अपनी नजर लगातार बनाए हुए है मिररनाव लगातार इस लड़ाई में शामिल है आपको बता दे और अंगाबाद की उस बेटी को न्याय मिले इसी में मिररनाव लगा हुआ है उस पूरी घटना में आपको बता दे एक आटो चालक ने एक मासूम के साथ छेड़ चाड़ करने की कोशिश की थी जब मासूम ने आटो से छलांग लगा दी बिना कुछ सोचे समझे कि उसकी जान को क्या होगा अपनी असमिता बचाने के लिए उसे आटो से कूदना पड़ा और इस खबर पर चर्चा के लिए आपको बता दे हमारे साथ महमान जुड़ गई हैं खुश्बुजाएन इस वक्त हमारे साथ जुड़ी सुप्रीम कोट की लॉयर हैं खुश्बुजी सबसे पहले आपका शुक्रिया हमारे साथ जुड़ के लिए एक ऐसी घटना है जो आ किसे के पास पूरी तरीके से आर्थिक विवस्ता की अगर बात की जाए तो उससे सक्षम नहीं होती है मेरा सवाल यहाँ पर आपसे पहला यही है कि परिवार की अगर बात सुने खुश्बू जी तो लगातार परिवार कह रहा है कि उस शक्स को उस आटो ड्राइवर को फांसी की सजा मिलनी चाहिए जिससे दुबारा कोई दूसरा व्यक्ति जो है वो इस तरीके की हरकत करने से कांपे लेकिन सवाल उठता है जो हमारे पास सबूत हैं अभी क्या उस सबूत पर कितनी कड़ी कारिवाई की जा सकती है और क्या सजा मिल सकती है उस आटो ड्राइवर को अगर आप देखेंगे तो किस टाइब के सेक्शन यूज होंगे 354 जो है IPC का वो यूज होगा और अगर आप असॉल्ट की बात करें आप harassment की बात करें sexual harassment की या stalker की बात करें तो इनकी punishment दो साल up to two years and fine या both up to three years and fine या both है तो आप capital punishment या life imprisonment भी नहीं है इन sections बे तो पहले भी mirror now पर मैंने यही बात बोली थी कि जो हमारे sections है उनमे definitions बेग है प्रूफ करना यह तो बहुत मुझकिल होता है यहां तो CCTV में आ चुका है कि वो पूद गई है imagine अगर वो नहीं होता और अंदर वो auto में होती तो वो जो बोलती उसको proof करना फिर उसके उपर हमारा पूरा procedure चलना बहुत बहुत होता है वो sexual harassment यह assault यह की definition में कैसे बैठेगा तो I think अगर मैं present situation की बात करूँ तो जो हम सुच रहे हैं वैसा तो बहुत मुझकिल है अगर हम IPC की बात करें बट at the same time मैं भी यही बोलूँगी कि हमको हमारे laws को strengthen करना बहुत जरूरी है हमको यह जो सारे crimes है जो assault हो गया sexual harassment हो गया इनकी punishment हमको बढ़ाना जरूरी है और punishment के साथ-साथ हमें पुरा justice delivery system को foolproof, strong और speedy बनाने की बहुत जरूरत है तो I think यह तीनों चीज़े जब तभी justice मिल पाएगा विकोज अगर आज से 10 साल बाद में इस चीज़ को justice मिले और वो एक साल के लिए बंदा अंदर जाए या दो साल की उसको सजा मिले तो यह किसी type का justice नहीं हो पाएगा विकोज जो जो पीडिता है जो उसके परिवार वाले हैं उनके मन में और वो जो 10 साल का process या 5 साल का process जो चलेगा जिसमें वो involved होंगे तो यह कोई justice नहीं होगा तो जो हम बोलते है justice delays, justice denied वो बहुत अच्छे से fit होता है इन cases में बिकोज यहाँ पर harassment जो होता है या assault जो होता है विमन के क्राइम है और इसका effect lifelong होता है mental effect होता है लड़की पर खुद पर होता है family पर होता है उसके साथ साथ जब आप और मैं यह देख रहे हैं तो हम पर होता है बाहर जाने के पहले हम 5 बार सोच रहे होते हैं जाए नहीं जाए यह वाला रास्ता ले या नहीं ले तो I think safe environment बनाने के लिए आपको अपनी policing आपको अपना legislation और आपको अपना judicial system इन सबको water tight करना बहुत ज़रूरी है और time को यहाँ पर बहुत देनी करेंगी है बिलकुल खुश्बु जी आपको रोकूंगी थोड़े समय के लिए शाहिना एंसी जी बीजेपी की प्रवक्ता हमारे साथ phone 9 प रही होंगी जो इस पर उन्होंने कहा कि वो बाद में बोलेंगे लेकिन कई दीन बीच चुके हैं अभी तक वो बाद आया नहीं है शाहिना एंसी जी जो होता है औरंगबाद में जो हादसा हुआ हम मानते हैं कि ये एक सामाजिक दुरुष्टी से एक बिल्कुल सोचने वाली बात है जहां एक आटो ड्राइवर आट दस बिन पीछे एक लगकी को स्टॉक करते हैं उनके वेरबाउट कहां जा रही है क्या कर रही है और फिर जो एक बातावरण बनता है उसमें हम जरूर चाहेंगे कि कानुनी तौर पे कारवाई भी की जाए इस रिक्षा ड्राइवर के प्रती लेकिन दुमें पॉइन पॉइंट इस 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 पॉपाइटल प्रोब्लम वी नीज तो हाँगर लेजिसलेशिंशन वी नीज तो हाँग कॉर्ट प्रोब्लम वी नीज तो हाँगर लोगों को लगता है कि महिलाओं को छेटकानी आप करें बस में, ट्रेन में, आटो रिक्षा में, कहीं भी तो आपको कानून का खौफ बहुत ही जरूरी है पैदा करने के लिए और ये दिखाण कि we walk the talk, because in this particular case, we do realize that these are people who are tracking your movement for the previous days to figure out where and what the problem is. पहुँची थी, तो मेरा सवाल इसी से जुड़ा है कि महिला नेताओं के प्रती जब अभधर टिपड़ी की जाती है, तो राजिपाल के दर्वाजे तक महिला डेलिगेट्स पहुँचती है, लेकिन इस घटना को कई दिन हो चुके हैं, नजर नहीं आता, एक महिला होने के मैं आते मैं आपसे भी ये सवाल करना चाओंगे कि अब तक किसी भी जो महिला नेता है, वो इस पूरे मुद्दे पर सामने नहीं आई हैं? कानून का खौफ, सिक्योरिटी, ये बहुत ही महदवकून है, लेकिन हम सब जाते हैं कि आज के परिपेक्ष में, जब एक बलजगी खुटी है एक ऑटो विक्षा से अपने आपको बचाने के लिए, ये एक ऐसा हाथा है जहां वाता बरण में पश्ट ये रूप से ये साम हमने आता है कि समाज के जो दरिंदे हैं, समाज के जो परवस हैं, समाज के जो पुरुष प्रधान मानसिक्ता वाले लोग हैं, जो सोचते हैं कि अरे हम कुछ भी करें, हमारे प्रती कोई कारवाई नहीं होगी, ये गया वो दिन और गया वो जमाना है, और मैं महाराश्रा स आशन के प्रदी और देविंद्र फंडिनिस हमारे ग्रह मंत्री के तरफ से जरूर कहूंगी कि सजा तो मिलने वाले हैं लेकिन हमें देखना है कि कैसे ऐसे हाथ से नहों जी ऐसे हाथ से नहों ऐसा तो होना भी नहीं चाहिए अब इस पर रोक लगानी चाहिए मैं आप से जान को पांचे दिन हो चुके तो सरकार की तरफ से क्या एक्शन लिया गया है शाहिन जी देखे जब गिरफतारी होती है और वाटर टाइट केस करना है वाटर टाइट केस तो बहुत सारे प्रावधान भी लेने की आवश्क्ता है पुलुष पुलीस अपने तरफ से तैकिकात जरूर कर रही है सारवाई जब होती है तब फ्रांसेक्यूशन को स्वांग रखना देखना कि ये जो गुनेगार है उनको से बेल न मिले इसके लिए भी सोच विचार रनीती की आवशक्ता है जो महाराश्टा सरकार कर रही है जी शाहिना जी शुक्रिया हम से जुडने के बात चीत करने के लिए तो ग्रे मंतरी आपको बता दे और जो प्रदेश के उपर मुख्य मंतरी देवेंद्र फडनविस जी जिन से मेरा नाव ने सवाल किया था कि एक बच्ची ऑटो रिक्षा से कूद गई है अपनी असमिता बचाने के लिए इस पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे हाला कि तब से उनके जवाब की इंतजार में हम है लेकिन अब तक उपमुख्य मंतरी साहब का जवाब नहीं आए शायना एंसी जी जो बीजेपी की प्रबक्ता है उनका कहना है कि वो ग्रे मंतरी से बातचीत करेंगी उपमुख्य मंतरी से बातचीत करेंगी और भविश में प्रदेश में इस तरीकी घटनाएं ना हो इसका वो सुनिश्चित करेंगी हमारे साथ खुश्बुजी जुड़ी होई है खुश्बुजी क्या कुछ कहा इन्होंने कहा कि इस पूरे मामले को राजनीतिक जामा ना पहनाये जाए हालांकि हम राजनीतिक जामा पहनाने की कोशिश भी नहीं कर रहे थे सीधा था सवाल था कि जब जो महिला नेता है उनके खिलाब अभद्र टिपड़ी हो जाती है तो आप लोग पहुँच जाते हो जो सुप्रीम है उस तक लेकिन यहां एक बच्ची कूद पड़ी रिक्षे से अब तक कोई जवाब किसी महिला नेता की तरफ से नहीं आया फिलाल चलिए छोड़िए मैं आपसे ये भी एक सवाल करना चाहूंगी आम तोर पर सबूत कोट में एक बहुत एहम पहलू होता है कोट में जो मामले होते हैं उदारण के लिए यहां पर मैं दिल्ली का चावला मामला रखना चाहूंगी केस जो चावला केस हुआ था लोगों को इसलिए सुप्रीम कोट से बरी कर दिया गया क्योंकि उनके पास कोई ठोज सबूत नहीं था ये बाद में आया भी कि जो पिछले यानि पुलिस हो गई या जो निचली अदालते हो गई उन्होंने अपना काम ठीक तरीके से नहीं किया था जिसकी वज़े से उन लोगों को बरी कर पड़ा तो इस केस में इस केस में जो एक सिर्फ CCTV फुटेज है इसमें आटो ड्राइवर मुकर भी सकता है कि उसने धक्का नहीं दिया लड़की खुद कूद गई तो इस मामले में जो माबाप इतनी आस लगा कर बैटे हुए कि कड़ी से कड़ी सजा हो किस लिहाज से देखती है और क्या वो सजा मिल पाएगी कितना मुम्किन होगा कोट के लिए कितना आसान होगा कोट के लिए इसके लिए मैंने बोला था कि आपको एक time limit रखनी होगी investigation की क्योंकि आप जब time limit लगते हैं तो evidence को preserve करना बहुत असान होता है अगर आप मना करने कि evidence नहीं मिला तब भी समय है उसके उपर investigate करने का या cross investigation करने का पर यहाँ पे जब आप बात करते हैं कि 10-10 साल तर जब कोई evidence नहीं मिले या इसके हिलाफ कोई सबूत ही नहीं कुछ प्राइमरी या secondary evidence भी नहीं मिला तो दस साल के बाद में बहुत मुश्किल होता evidence को collect करना या उस चीर से relate करना या consternate करना तो I think time आपको बहुत जरूरी रखना है आप जब evidence के बात करते हो तो evidence बहुत ही important हमारे साथ में यह हुआ तो जो लड़की है इन सेक्शन में लड़की खुद का जो witness देती है उनका जो statement है वो भी admissible होता है as an evidence तो यह जब आप crime against women के बात करते हैं तो एक बहुत अच्छी चीज़ हुई थी जो amendment हुआ तो उसमें यह बोला गया कि अगर women है women के साथ में को यहां पर I think to an extent माना हमने police की जो police में जो statement दिया गया है accused की तरफ से वो admissible नहीं होता है court में but वहां से आगे जाकर या narco test की जो बात कर रहे हैं तो आप उसके बाद में evidence निकाले और evidence को जमा करे और आगे बढ़े फिर से मैं आपको बोल रहे हुँ कि आप अगर उमीद र पुष्में इतनी जादा नहीं है उनमें पुष्में अप तो तू थी यहर्स है और अगर अगर अटेंट टू अट्थ है यह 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 चीज है तो 307 लगेगा तो उसमें आपको 10 यह इंपरिजमें मिल सकती है और अगर अगर सिफ सेच्छल हरास्में असॉल्ट या बाखी स पर अगर अगर पारी यह चीज है तो इनकी पनिशमें टू इनकी पनिशमें आपका शुक्रिय हमारे साथ जुड़ने के लिए बात्चीत करने के लिए तो लीगल फरंट पे लीगल अक्षिं क्या कुछ हो सकता है जो केस अभी तक दर्च किया गया है उस आटो रिक्षा ड मासूम के उन वो आस लगा हुए बैठे को उसको करी से कड़ी सजा मिले बहरहाल यह आगे भी अब निर्भर करता है कि इस पूरे मामले में कितनी तलीनता से चानबीन की जाती है क्या और धाराईं लगाई जाती है ताकि उसके बिना पर इस आटो ड्राइवर को सजा मिल सक कि अबराईं लगाई वाराईं लगाईं लगाईं लगाई बाराईं लगाईं लगाईं का और भी जाती है